कि बीते आठ नव वर्षों में कैसे देश के स्पोर्ट सेक्टर का काया कल्प हो गया है। आज देश भर में नए स्टेडियम तयार हो रहे हैं, नई एकेडेमी तयार हो रही है। इनमें कोच, टेक्नीशन, सपोर्ट स्टाप की जरुवत पड़ रही हैं, देश में स्पोर्ट का बजेट दो गुना होने से भी युवाओं के लिए नए मोके बन रहे हैं। साथियों, आत्म निर्भर भारत अभियान की सोच और एप्रोच सिर्फ स्वदेशी अपनाने और वोकल फोर लोकल से कहीं जादा है। यह सिमित दाइरवाला मामला नहीं है। आत्म निर्भर भारत अभियान गाउं से लेकर शहरों तक भारत में रोजगार के करोडों नए आउसर पैदा करने वारा अभियान है। आज आधुनिक सेटिलाइट से लेकर सेमी हाइस्पीड ट्रेन तक भारत में ही तयार हो रही है। बिते आठ नव वर्सों में देश में तीस हजार से जादा नए और सुरक्षित LHB कोचिज बनाए गए है। इनके निर्मान में जो हजारों टन स्टील लगा है, अलग-अलग प्रकार के प्रोडक्स लगे हैं, उन्होंने पूरी सप्लाई चेन में रोजगार के हजारों नए अवसर बनाए हैं। एक समय था जब भारत टेकनोलोजी हो या इंफ्रास्ट्रक्चर एक प्रकार से रियक्टिव एप्रोच के साथ काम करता था। बस रियक करना। 2014 के बाद से भारत दे प्रोएक्टिव एप्रोच अप्राई हैं। इसका नतीज़े ये हुआ हैं कि 21 सदी का ये तीसरा दसक रोजगार और स्वरोजगार के वो अवसर पैदा कर रहा है जिनकी पहले कलपना भी नहीं की जा सकती थी। आज युआओं के सामने कई ऐसे सेक्टर्स खुल गए हैं जो दस साल पहले उपलब्द तक नहीं थे। हमारे सामने स्टार्ट अप्स का उदारण है। स्टार्ट अप्स को लेकर आज भारत के युआओं में जवर्जस उत्सा है। एक रिपोर्ट के मुताबेट स्टार्ट अप्स ने 40 लाग से ज़्यादा डायरेक्ट और इंडायरेक्ट जॉब तयार की हैं। इसी तरह ड्रोन इंडुस्ट्री हैं। आज एग्रिट कल्चर हो या डिफेंस सेक्टर। इंफ्रास्ट्रक्टर से जुड़े सर्वे हो या फिर स्वामित्व योजना ड्रोन की मांग लगातार बढ़ती जा रही है। इसलिए बहुत सारे विवा ड्रोन मैनुफेक्टरिंग, ड्रोन फ्लाइंग से जुड़ रहे हैं। इसलिए प्लाइंग से जुड़े हैं।